फुटपाथ हम लोगों के चलने के लिए है लेकिन वहां रेडिया खड़ी है कभी फोन स्नाच और है कभी चेन स्नाच और है डेली का काम है कई बार बुज़रक यहां पे जो है गिर चुके हैं चोटील हो चुके हैं अस्पताल में मर भी चुके हैं जाके यह तो धौश जमाते हैं गुड़नागरदी हैं इनकी पूरा गुड़नाराज बनावा है हां पे ट्रैफिक वाले पैसा लेते हैं इन से सबसे दुकान जो पक्की दुकाने बनी हुए हैं मैंने कई बारी कंप्लेंट की ट्रैफिक को कोई नहीं आता रा को इनके पास कईयों के पास स्मैक भी बिखती है और ये तारू की बोतलें भी रखते हैं यहां सब काम होता है फुटपात पर तो सारी ठेडिया खड़ी हो जाते हैं सब्जे वाली सब फुलो वाली कब जा किया है गुंडा घरदी मिचा रखिये सरे आप नमस्कार मैं जारा आप देख रहे हैं जलको दिली हम यहां मौजबुद हैं जेके कलोनी दिलशाद गार्डन में आपको बता देती हूं कि यहां पर जो रेडी पट्री वाले हैं उन्होंने फुटपात पर चलने से लेकर रोड तक का इलाका घेर रखा है अपनी रेडिया ल होती रहती हैं यहां के लोग के बार शिगायत कर चुके लेकिन पुलीस पिरसाशन और PCD वालों ने इस पर को धिहान नहीं दिया नाहीं इसको लेकर अभी तक कोई तो यहीं की लोग इसे बाचित करके हम आपको तूरा दिखाते हैं किया नाम है सर आपका तो यहां क्या परीशानियां आ रहे हैं आपको फुटपात पर खरी हो सबचे वाली और चांट पकोले वाली सड़क पर है गारी तूवीलर रहें वोगत यह आने जाने का रास्ता सब लेकिन वहां रेडिया खड़ी है अब रेडियों पे खाने के लिए यहां पर पार्किंग की फिर लाइन लग जाती है तो कैसे चले कैसे सेफटी रहे हैं अच्छा पुलिस का आना जाना तो लगा रहता हो गा इस इलाके में हां लगा रहता है वह भी हमारे सामने उनको पार्क के अंदर भी रहता है राको इनके पास कईयों के पास मैक भी बिखती है और यहां सब काम होता है और दूसरा एक आदमी की एक रेडी नहीं है यहां पर एक आदमी की दस दस रेडिया जब भी अगर कोई कंप्लेंट करेगा भी पहले इनको पता चल जाता सारे रेड पहले ही बता दिया जाता है यह कंपाउंड के अंदर रेडी लेके आ जाते हैं पुलिस को हमने कंप्लेंट की वी हैं और उधर तो पर्मानेट वो सब्जी वाले तो कभी हटते ही नहीं है इवन एम्बूलेंस तक नहीं जा सकती यह समस्या आप कितने टाइम से देख रहे ह नहीं हुई है यह देखे पार्किंग आपके सामने है इसको अंदर जाने के लिए भी लोगों को जब कहते हैं कि वाई हमें अंदर जाना है गाड़ी लेकर के लोग जगड़ा करने लगते हैं इवन कांसलर से भी हमने बोला है लेकि नोबडी रेडी टू मिलक कॉपरेट ज आदमियों के बीच में खराया है चलने के भी जागा नहीं है बिलकुली अच्छा सब्सक्राइब लोगों को पर्मेशन है यह आपकी शोप है यह आपने पर्मानेंटी यह पर लगा रखी है अच्छा एक चीज़ बताईए इसकी आपके पास पर्मीशन है इस लागे में ल करने वालों को जाम लगा रहता है बच्छे निकल पाते निपटरी पेला रखी है नहीं यह तो फुटबाथ वाला एरिया है तो यह लोगों के लिए होता है आगे रोड पर रहूं है नहीं में पुरा वहां से कवर करती हूँ रहु नहीं रोड तक लगी है शिकायत है इसक अच्छा सर यह लोग तो बोल रहे हैं कि हमें जब हटाएंगे हट जाएंगे कई वारे प्रोच किया इनको मगर नहीं अटे पूरा गुंड़ा राज बनावा है हाँ पर सर यह जो आपने मतलब लगा रखी कब से लगा रहे हैं आप यह दुकान यहां पर अच्छा फेस तो म ही कौशन करने वाब है किसे परमिशंध दी यहां से लगा रहे हैं मैं यहां पर लगा रहा रहा हो है और तक आपने लगा रखा इसके अपने परमिशन ले大哥 पिछे करदेंगे यह बताएं से पहले पूलिस जटाया भी था लेकने हां पर आगर पीछे मानते नहीं फिर आगर आ जाते हैं ट्रैफिक वाले पैसा लेते हैं इन से सब से जो पक्की दुखाने बनी हुए हैं मैंने कई बारी कंप्लेंट की ट्रैफिक को वही नहीं आता इसे नॉर्मली हमारा गाड़ी गाई खराब भी में रोड पे हो गया तो फटावट पोलीस वाल आता है क्यों आता है इधर क्यों नहीं है यह उल्टा उल्टा जवाब दे देते हैं फिर बोले हमारा काम नहीं है यह M.C.D. का काम है M.C.D. में किया तो बोलता है जो दिल्ली गवर्णमेंट का काम है इस चीज़ का नहीं लिया जा रहा है इस पर आपकी क्या राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताए इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि जादा लोगों तक यह पहुंच सके और यहां की लोगों को इस भीड़ बार से इस परिशानी से रहत मिल सके कैमरा मैं बैदान के साथ में जारा जलको दिली